Hello students, welcome to Abhipedia. I am Gurvinder Kaur और आज हम यहाँ पे S S C C G L mains की ज्योग्राफी का यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं। प्री वाई पी वाई क्यू उनकी डिटेल डिस्कशन करेंगे, मतलब क्वेश्चन भी पढ़ेंगे और साथ के साथ हम उनकी डिस्कशन भी करेंगे। Let's see. So see here student, first of all you can join us test, you can join S S C mains की टेस्ट सीरीज यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो। दस टेस्ट हैं, उसमें आपको सिक्सटी क्वेश्चंस हैं, थर्टी क्वांट के और थर्टी आपके रीजनिंग के। प्राइस है only two forty nine. Description box में आपको लिंक मिल जाएगा अगर आपको टेस्ट सीरीज की यहाँ पे रिक्वायरमेंट है for the S S C C G L mains के लिए, तो you can join this, right, जो बहुत ही यूजफुल होती है फॉर the competitive exam, ठीक है। उसको क्रैक करने में, टाइम मैनेजमेंट करने में आपकी हेल्प करती है, राइट। ओके, तो यहाँ पे हमारा डिस्क्रिप्शन, हमारा WhatsApp Group भी है स्टूडेंट, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हो, राइट। Let's move. तो टॉपिक यहाँ पे कौन कौन से कवर करेंगे स्टूडेंट, वही हम टॉपिक कवर करेंगे पी वाई क्यू और प्लस में हमारी डिटेल डिस्कशन। तो let's move. हाँ जी, तो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे रीड कीजिए स्टूडेंट, पहले क्वेश्चन को रीड कीजिए फिर उसका आंसर दीजिए। कहता है filling the blanks is the highest peak in the Eastern Ghat. See here student, हमारे दो पीक्स है स्टूडेंट। अगर आप हमारा you know south India देखो तो उसमें हमारी दो है, इधर वाली को बोलते हैं हम वेस्टर्न घाट जो वेस्टर्न साइड है, और इधर वाली साइड हमारी क्या है, ईस्टर्न घाट्स। ये एक माउंटेन रेंज है स्टूडेंट्स हमारे सदर्न इंडिया के अंदर माउंटेन रेंज है स्टूडेंट। कैसे है, सी here, यहाँ पे हमारी माउंटेन रेंजेस हैं student, this is we called Western Ghat. यहाँ पे माउंटेन है हमारे पूरे वेस्टर्न घाट के ऊपर, और सेम हमारे ईस्टर्न घाट के ऊपर भी क्या है, माउंटेन की रेंजेस है। ईस्टर्न वाली साइड ईस्टर्न घाट्स बोलते हैं और वेस्टर्न साइड जो हमारी माउंटेन रेंजेस है उनको हम वेस्ट घाट्स बोलते हैं, ठीक है। तो क्या बोल रहा है, हाईएस्ट पीक पूछा है इसने ईस्टर्न घाट की। ईस्टर्न घाट मतलब इस साइड वाली हाईएस्ट पीक इसने, that is the Mahendragiri, that is the Mahendragiri. Khasi जो है वो तो मेघालय के अंदर है स्टूडेंट, वो कहाँ पे हमारे मेघालय की खासी जैंतिया है ना, खासी जैंतिया गारो की हिल्स का आपने जरूर सुना होगा, जो हमारे मेघालय में यहाँ पे प्रेजेंट है हमारी तीन हिल्स, खासी जैंतिया गारो, ठीक है। Kanchenjunga, you know that Kanchenjunga तो हमारी कहाँ पे लाई करती है, हिमालय के अंदर लाई करती है। और अन्ना अन्ना मुडाई मुडाई जो है वो बिल्कुल वेस्टर्न घाट की जो ला यहाँ पे वेस्टर्न घाट के यहाँ पे हिल्स मिलती हैं हमें, that we call Nilgiri, Nilgiri, ठीक है। नीलगिरी के नीचे हमारे स्टूडेंट्स प्रेजेंट है अन्नामलाई, अन्नामलाई है, ये हमने पहले भी डिस्कस किया था। और अन्नामलाई की हाईएस्ट पीक जो है that is the Anna Anaimudi, Anaimudi. तीन हमें यहाँ पे मिलती है। अगर मैं दोबारा से स्ट्रक्चर बनाऊँ, this is the Western Ghat, this is the Eastern Ghat. यहाँ पे दोनों को कनेक्ट करता है कौन? हमारी नीलगिरी, उसके नीचे अन्नामलाई रेंज आती है और उसके नीचे हमारा नाइजर कोल आता है। और जो अन्नामलाई की हाईएस्ट पीक है that is the Anaimudi. ठीक है, क्लियर आपको यहाँ पे? ठीक, let's move further. हाँ जी, तो क्वेश्चन रीड कीजिए स्टूडेंट एंड उसका आंसर दीजिए, वीडियो को पॉज कीजिए और फिर उसका आंसर दीजिए, राइट। तो please read the question very carefully then answer it. तो क्या क्वेश्चन है, कहता है when the grains of sand, sand के पार्टिकल्स की बात चल रही है यहाँ पे, are very fine and light. सबसे पहले आप ये समझिए, सॉइल के अंदर हमें बहुत सारे टाइप की हमें सॉइल होती है, जैसे sandy soil, clay soil, loamy soil, alluvial soil, ये सॉइल के टाइप है। ठीक है, कहते हैं the sand is a very fine and light, the wind can carry it very long distance. When such sand deposit in large area it is called what? You know that desert के अंदर बहुत तेज हवा चलती है और सैंड के अंदर ह्यूमिडिटी होती नहीं है, इसलिए बहुत हल्की होती है, तो विंड उसको बहुत दूर दूर तक उड़ा के ले जाती है। You know that कि डेजर्ट के अंदर कितनी ज़्यादा आंधी चलती है, है ना, तूफान चलते हैं जो बहुत सारे अपने साथ सैंड के बड़े बड़े ड्यून्स उठा के उसको कहीं के कहीं फेंक देती है, राइट, जो विंड होती है हमारी, तो उसको हम क्या बोलते हैं स्टूडेंट? हम बोलते हैं लॉइस। तो हम क्या बोलते हैं? लॉइस। ठीक है, राइट। मोरेन, मशरूम, स्टैक्स, ये हमें अलग अलग रॉक्स में दिखाई देता है। ठीक है, जियोमॉर्फोलॉजी में आप पढ़ोगे, राइट। मरेन्स वहाँ पे बनते हैं जहाँ पे ग्लेशियल जो है वो जब नीचे सरकता है, ठीक है, वहाँ पे जो डिपॉजिट बनता है। मशरूम एक रॉक जब you know rock जो है वो इस तरीके से इस तरीके से जब रॉक जो है वो नीचे से विंड इरोजन हो हो के रॉक जो है वो साइडों से क्या होनी शुरू हो जाती है, इरोड होनी शुरू हो जाती है, तो यहाँ पे जो रॉक बच जाती है वो मशरूम टाइप ऐसे शेप सा ले लेती है, जिसको हम मशरूम रॉक बोलते हैं। स्टैक्स, you know that कि कोस्टल रीजन के अंदर अगर मान लो यहाँ पे कोई माउंटेन है तो छोटा सा टुकड़ा जो है वो कट कर हो जाता है, वो अलग हो जाता है, जिसको हम स्टैक्स कहते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, ओके, क्लियर है आपको यहाँ पे? Let's move further. Question number है three, please read the question and then answer it. Question read कीजिए स्टूडेंट और फिर उसका आंसर कीजिए।
हाँ जी, तो क्या क्वेश्चन है, कहता है एल नीनो। ठीक है, दो टर्म्स है स्टूडेंट हमारी, you know El Nino and La Nina. See here student, El Nino is a name given to the periodic development of a warm ocean current along the coast of what? See here student, अगर आप वर्ल्ड ज्योग्राफी अच्छे से देखो, अगर आपने वर्ल्ड मैप ध्यान से देखो, तो सिर्फ यहाँ पे देखो, this is our South America, our South America. South America के इस कोस्ट पे एक कंट्री है that we called Peru, that we called Peru. और इधर वाली साइड जो हमारा ओशियन पड़ता है, this is we called South Pacific, South Pacific Ocean. ठीक है, तो होता है इधर वाली साइड हमारे क्या है, ऑस्ट्रेलिया। तो सी स्टूडेंट, सबसे पहले इस टॉप इस क्वेश्चन को समझने से पहले आपको ओशन करंट के बारे में पता होना चाहिए, ओशन करंट के बारे में पता होना चाहिए। What is ocean current, let's see. Ocean current को समझते हैं। What is ocean current? See here student, for the heat budget, सबसे पहले आप ये समझिए, नेचर का रूल है स्टूडेंट, जहाँ पे भी कोई चीज़ ज़्यादा होगी, हमेशा कोई भी फ्लूइड है, कोई भी विंड है, कुछ भी है, वो हमेशा मूव करता है from high concentration to low concentration. It means कि कोई चीज़ अगर कहीं पे ज़्यादा है तो मूव करती है टुवर्ड्स the low concentration, मतलब कि जहाँ पे कम है। जैसे कि विंड, विंड का हमेशा ये एक नेचर है, रूल है कि वो हमेशा हाई कॉन्सेंट्रेशन लो की तरफ मूव करेगी, मतलब कि हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ मूव करती है। सेम चीज़ हमारी कोई भी कॉन्सेंट्रेटेड है, मान लो आपने शुगर का अगर सोल्यूशन लिया है, मान लो आप इंक ऐसे करके जब आप पोर करते हो पानी के अंदर, धीरे धीरे इंक जो है वो नीचे जाना शुरू कर देती है और वो यूनिफॉर्मली पूरे वाटर के अंदर डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है, क्योंकि किसी भी फ्लूइड का ये एक नेचर है कि वो हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन की तरफ मूव करते हैं। इसी तरीके से जितना भी हमारा ओशन का पानी है अर्थ के अंदर, वो मूव करता है। जैसे जैसे देखो यहाँ आप समझो इसी, this is our earth, this is the sun. तो जब सन की लाइट जो है वो डायरेक्टली वर्टिकली पड़ती है किसके ऊपर, इक्वेटर के ऊपर, और स्लांट करके पड़ती है किसके ऊपर, हमारे पोलार रीजन।
And you know that कि पोलार रीजन में क्या है, पोलार रीजन के अंदर स्लांट जैसे आ रही है विंड्स, सॉरी जो सन की रेज है वो स्लांट आ रही है, जैसे कि अभी विंटर आने वाली है नॉर्दर्न इंडिया के अंदर, तो जो लाइट है, सन रेज है, वो वर्टिकल ना पड़ के स्लांट इस तरीके से साइड से, मतलब कि जो हमारा सन है वो होराइजन में ही रहेगा, ठीक है, वो वर्टिकली हमारे हेड के ऊपर नहीं आता, जस्ट लाइक अ समर्स, ठीक है। तो स्लांट जब रेज आती है तो वो बहुत लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल करके आती है, इसलिए उसमें हीट कम लगती है, इंसोलेशन कम होती है, आपको हीट कम फील होती है। विंटर के अंदर जो सन की लाइट होती है वो बड़ी मतलब you know अच्छी लगती है आपको, प्लीजेंट लगती है। वाई? क्योंकि वो स्लांट आ रही है, उसके अंदर इतनी ज़्यादा हीट नहीं है, ठीक है, जिसकी वजह से हमारी स्किन जलने लग जाए, राइट। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे समझे, तो इक्वेटर के ऊपर क्या है स्टूडेंट, डायरेक्टली वर्टिकली रेज पड़ रही है किसकी, सन की, तो यहाँ पे सन इंसोलेशन ज़्यादा है, जिसकी वजह से यहाँ का पानी जो है वो गर्म हो जाता है। और जो ऊपर पोलार रीजन के ऊपर यहाँ पे जो पानी प्रेजेंट है वो क्या है, वो कोल्ड वाटर है, कोल्ड वाटर है। तो स्टूडेंट ओशन की करंट, करंट का मतलब होता है स्टूडेंट एक स्ट्रीम, एक धारा। तो जो वार्म वाटर है स्टूडेंट वो क्या करता है, वार्म वाटर जो है वो इक्वेटर से पोल की तरफ मूव करता है, इक्वेटर से पोल की तरफ मूव करता है, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन के अंदर, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन के अंदर क्या करता है, जो विंड है वो सर्कुलेट करता है, पर्टिकुलर डायरेक्शन में वो बहता है, इसीलिए हम उसको करंट कहते हैं, ठीक है। तो ओशियन करंट्स जो है वो फ्लो करती है, ठीक है। अब हम आते हैं हमारे उसके ऊपर, और उसी तरीके से कोल्ड करंट्स भी ऊपर से नीचे की तरफ मूव करती हैं टुवर्ड्स the warm, जहाँ पे गर्मी ज़्यादा है। सो that ऐसा क्यों है स्टूडेंट, इसका रीज़न समझो। इसका रीज़न सिंपल है स्टूडेंट कि जो ओशियन का पानी है वो अपना जो टेम्परेचर है उसको बैलेंस करके रख रहा है, मतलब कि कहीं पे ऐसा ना हो कि बहुत ज़्यादा पानी गर्म हो जाए और वहाँ का जो के अंदर जो फ्लोरा एंड फ्यूना है, जो भी एनिमल रह रहे हैं वो उनकी डेथ हो जाए, है ना, वो सर्वाइव ही ना कर सके। और ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि कहीं पे बहुत ज़्यादा ठंड है, पानी बहुत ठंडा हो गया और उसके अंदर सारा फ्लोरा एंड फ्यूना क्या हो गया, डेड हो गया, ठीक है। सो that's why एक you know optimum condition बनी रहे, इसीलिए क्या होता है यहाँ पे पानी जो है वो मूव करता है इधर और इधर वाली साइड, ठीक है स्टूडेंट। अब हम आते हैं क्वेश्चन, अगर आप अर्थ के ऊपर, अगर आप साउथ अफ्रीका की लोकेशन देखो तो वो यहाँ पे है, इक्वेटर यहाँ पे है। तो यहाँ से स्टूडेंट नीचे से क्या होता है कि एक ठंडे पानी की, ये पोलार रीजन है हमारा, ये हमारा पोलार रीजन है स्टूडेंट, पोल से ऊपर की तरफ इक्वेटर की तरफ, this is the equator, जीरो डिग्री, तो हम मध्य रेखा भी बोलते हैं। यहाँ से ठंडे पानी की जो करंट है वो जाती है किसके साथ साथ जाती है, यहाँ पे पेरू की कोस्ट के साथ साथ जाती है, मतलब कि साउथ अमेरिका की इस कोस्ट के साथ साथ आगे बढ़ती है, ठीक है। तो ऑब्वियसली वो कोल्ड करंट होगी, कोल्ड करंट होगी स्टूडेंट। अब आते हैं हम, लेकिन कई बार क्या होता है किसी कंडीशन की वजह से ये जो करंट नीचे से आ रही है वो ठंडी ना होके गर्म हो जाती है, वो ठंडी ना होके गर्म हो जाती है। कोल्ड करंट जो हमारी पेरू कंट्री है साउथ अमेरिका के अंदर, के साथ साथ जब वो आ रही थी वो कोल्ड ठंडी ना होके क्या हो जाती है, गर, सॉरी वो कोल्ड करंट ना होके वो वार्म करंट में कन्वर्ट हो जाती है, मतलब उसका टेम्परेचर बढ़ जाता है पानी का, हालांकि इतना नहीं बढ़ता बट हाँ बढ़ जाता है, कि जितना उसको होना चाहिए था उतना ना होके वो थोड़ा गर्म हो जाता है, तो वार्म करंट कहते हैं। इसी कंडीशन को स्टूडेंट हम एल नीनो, इसी कंडीशन को हम क्या कहते हैं, एल नीनो कहते हैं, जिसकी वजह से यहाँ का जो लोकल क्लाइमेट है, जो लोकल वेदर है वो अफेक्ट हो जाता है। ऑब्वियसली मान लो अगर सर्दी के अंदर यहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ने लग जाए नॉर्थ इंडिया के अंदर, सोचो क्लाइमेट कितना चेंज, आपका वेदर जो है लोकल वेदर वो कितना चेंज हो जाएगा, है ना। आपको सर्दी के कपड़े निकालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, बारह महीने आपके गर्मी ही गर्मी। ओके, ऐसा वैसे होता जा रहा है धीरे धीरे, जो हमारा विंटर सीजन है वो कम होता जा रहा है। आप देखो अक्टूबर का मंथ आ गया और ए सी चल रहे हैं, है ना, तो it means गड़बड़ है, राइट। जो क्लाइमेट है वो धीरे धीरे क्या होता जा रहा है, गर्म होता जा रहा है। ओके, I hope कि आपको अब समझ आ गया होगा। एल नीनो जो है वो वार्म ओशन करंट कहाँ पे आ जाती है, पेरू के अंदर आ जाती है। कहाँ पे आ जाती है, पेरू के अंदर आ जाती है। I hope कि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। Let's move further. Question पढ़िए, क्वेश्चन नंबर फोर पढ़िए, रीड कीजिए question very carefully, then answer. हाँ जी, क्या कहता है, which of the following is not not an inner planet of our solar earth. Solar system में you know that कि आठ प्लेनेट है। ये हमारा सन है, पिंक कलर का बना लेते हैं प्यारा सा, और फिर उसके बाद हमारे हमारे प्लेनेट स्टार्ट होते हैं, हमारे प्लेनेट स्टार्ट होते हैं। तो Venus, Mercury, Earth, this is our Earth, this is our Mars, ये हमारा मार्स है। तो इन प्लैनेट्स को जो पहले चार प्लेनेट है, पहले चार कौन से, Venus मा sorry Venus, Mercury, Mercury, Venus और हमारा अर्थ और मार्स, ये जो हमारे चार प्लेनेट हैं स्टूडेंट, इनको हम बोलते हैं इनर प्लेनेट। को हम क्या बोलते हैं, inner planet. Why we called it as inner planets? Because जो इनका इंटीरियर स्ट्रक्चर है, जो इनका सरफेस है, वो रॉकी टाइप है, वो रॉकी टाइप है, रॉकी पथरीला है, और एटमॉस्फेयर ज़्यादातर क्लियर ही है ड्यू टू सन रेजेस की वजह से, ठीक है। इनको हम इनर प्लैनेट्स कहते हैं। उसके बाद मार्स और जुपिटर, यहाँ पे कौन सा प्लेनेट है हमारा, जुपिटर, बहुत बड़ा प्लेनेट है, सबसे बड़ा प्लेनेट है। मार्स और जुपिटर प्लेनेट के बीच में स्टूडेंट हमारी एक एस्टेरॉयड बेल्ट लाई करती है। कौन सी बेल्ट लाई करती है यहाँ पे हमारी, एस्टेरॉयड, मतलब कि छोटे छोटे एस्टेरॉयड है यहाँ जो सोलर सन के अराउंड घूम रहे हैं, तो हम कहते हैं एस्टेरॉयड बेल्ट। यही एस्टेरॉयड बेल्ट जो है वो डिस्टिंग्विश करती है इनर प्लैनेट्स को और आउटर प्लैनेट्स को। इनर प्लैनेट में हमारे चार प्लैनेट्स हैं student, Mercury, Venus, Earth and Mars, और बाकी जो चार बचे जुपिटर के उधर वाली साइड, जुपिटर और जो नेक्स्ट हमारे प्लैनेट्स हैं क्या, यूरेनस और हमारा नेपच्यून और हमारा सैटर्न, है, वो जो प्लैनेट्स हैं उनको हम क्या बोलते हैं, आउटर प्लैनेट। तो ऑप्शन क्या होगा student, is the part of outer planets, not a inner planet. Clear है स्टूडेंट आपको? डन है, ओके, let's move further. Attempt कीजिए। कहता है which of the following pairs of soil characteristics is correct. Soil के बारे में बताना है आपको स्टूडेंट। कहता है सैंडी, सबसे पहले सैंडी के बारे में देखो। कहता है सैंडी जो सॉइल मतलब सैंड जो है, रेत, प्रपोर्शन ऑफ फाइन पार्टिकल्स, कहता है उसके अंदर फाइन पार्टिकल मतलब कि बहुत छोटा साइज पार्टिकल का प्रेजेंट होता है, रिलेटिवली हायर होता है उसके, मतलब कि बहुत ही महीन सॉइल होती है। फिर बात करते हैं क्ले की, क्ले मतलब चिकनी मिट्टी, greater proportion of big particles. दोनों स्टेटमेंट एक्चुअल में उल्टे। क्ले का जो चिकनी मिट्टी होती है उसके पार्टिकल का साइज बहुत छोटा होता है, zero point zero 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 two M M इतना छोटा होता है, और जो हमारा इधर वाला होता है उसका होता है zero point zero five M M, right. तो पार्टिकल का, सैंड का जो पार्टिकल होता है वो थोड़ा बड़ा होता है कंपेयर टू क्ले। स्टेटमेंट कौन सी सही होगी? One, one. Sandy का जो पार्टिकल होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा फाइन होते हैं, काफ़ी ज़्यादा मतलब लार्ज होते हैं कंपेयर टू क्ले। क्ले के पार्टिकल ज़्यादा फाइन होंगे ना कि सैंडी के।
क्वेश्चन नंबर सिक्स पढ़िए और not correct पूछिए, not correct पूछिए। क्वेश्चन पढ़ते हैं यहाँ पे स्टूडेंट क्या है, देखिए आप यहाँ कहता है which of the following statements regarding the Deccan plateau is not correct. कहता है the Satpura range flanks is its broad base in the west. Satpura range अगर आप ध्यान से देखो ये है, ऊपर हमारे रहती है विंध्याचल और उसके नीचे हमारे एक रिवर फ्लो करती है that we called Narmada. क्या कौन सी रिवर फ्लो करती है स्टूडेंट? नर्मदा। के नीचे स्टूडेंट हमारी रेंज आती है आती है that we called Satpura के ऊपर, और इसके नीचे एक रिवर फ्लो करते हैं that we called Tapi. तो ये जो रेंज है ना स्टूडेंट, ये वेस्ट में ना ब्रॉड होकर ये ईस्ट में, चौड़ी किधर है? ईस्ट वाली साइड है, ना कि वेस्ट वाली साइड। तो स्टेटमेंट वन जो है वो not correct है। बाकी स्टेटमेंट भी देख, कहता है Deccan plateau is a triangular land mass. बिल्कुल अगर आप ध्यान से देखो दक्कन जो प्लेटू है वो कुछ इस तरीके का, ठीक है, ठीक है, तो ट्राई एंगुलर लैंड मास है। An extension of the plateau is also visible in the north east. बिल्कुल नॉर्थ ईस्ट के अंदर हमारा दक्कन प्लेटू एक्सटेंड करता है। कहाँ पे करता है? देखो ये हमारा दक्कन प्लेटू है, ठीक है, यहाँ पे एक्सटेंड करता है, कहाँ पे? मेघालय वाली साइड, यहाँ पे, जिसको हम मेघालय प्लेट्यू, कार्गी कार्बी, ठीक है, कार्बी आंगलोंग वाला जो एरिया है वहां तक एक्सटेंड करता है। कौन सा? हमारा दक्कन प्लेट्यू, ठीक है। जो मेघालय प्लेटू है that is the that is extension of what? Deccan plateau, ठीक है। The Deccan plateau is higher in the west and slopes gently eastward. बिल्कुल स्टूडेंट डेफिनेटली करेक्ट स्टेटमेंट है। कैसे करेक्ट है? सी here student, जितनी भी रिवर्स है वो फ्लो करती हैं वेस्ट से ईस्ट की तरफ, वेस्ट से ईस्ट की तरफ। तो ऑब्वियसली वेस्ट वाला जो एरिया होगा वो ज्यादा अपलिफ्ट होगा, तभी तो रिवर इधर वाली साइड फ्लो कर रही है। मतलब अगर बराबर होता तो रिवर कैसी फ्लो करती, इधर होता तो रिवर ऐसे फ्लो करती, ईस्ट से वेस्ट की तरफ आती, बट वेस्ट साइड रिवर्स जाती, वेस्ट से निकलती है सारी रिवर। कौन कौन सी? गोदावरी है ना, कृष्णा, कावेरी, वो सारी रिवर्स जो बड़ी बड़ी रिवर्स है सदर्न इंडिया की, वो सारी कहाँ से निकलती? वेस्ट साइड से निकलती है ना, और मूव करती है towards the Arabian, towards the Bay of Bengal. तो दक्कन प्लेट्यू जो है वो वेस्ट वाली साइड क्या होगा, थोड़ा उठा होगा, और ईस्ट वाली साइड थोड़ा इस तरीके से स्लांट होगा, तभी रिवर्स जो है वो इधर मूव करते। इंडिया को अगर आप ओरिजिनली देखो ना तो इंडिया का जो हमारा वेस्टर्न साइड वो ऐसी है, हमारा इंडिया ऐसे टिल्ट है। अगर सदर्न सदर्न को आप ऐसे टिप से यहाँ पे देखो तो हमारा इंडिया ऐसे टिल्ट है, ठीक है, ऐसे थोड़ा सा स्लांट है। वेस्टर्न साइड इंडिया की थोड़ी उठी हुई है, ईस्टर्न साइड थोड़ी नीचे है, ठीक है। तो statement one is the option correct option, ठीक है। Let's move further. Seventh question देखिए, ये क्वेश्चन हमने पहले भी किया हुआ है, तो आप पढ़िए इस क्वेश्चन को आराम से।
कहता है the Majuli is the river island in the Brahmaputra river, which of the following statement of the state of India. Brahmaputra river का जो माजुली आइलैंड है, नो that Brahmaputra दुनिया का सबसे बड़ा रिवर आइलैंड बनाती है, ठीक है। ब्रह्मपुत्रा रिवर जो है वो कहाँ से ओरिजिनेट होती है, do comment, ठीक है। तो ब्रह्मपुत्रा रिवर जो है जब वो आसाम से बहती है तो वो माजुली आइलैंड बनाती है। स्मॉलेस्ट आइलैंड भी ब्रह्मपुत्रा रिवर ही बनाती है। तो option C is the correct option, that is the Assam, ठीक है। Okay, let's move further. Eight number question पढ़िए। कहता है which of the following pair of country name grassland is correct. ठीक है, ग्रासलैंड्स you know that दुनिया में, वर्ल्ड में हर जगह पे ग्रासलैंड्स मिलते हैं। ग्रासलैंड मतलब बहुत बड़े बड़े घास के मैदान, और उनका अलग अलग नाम है, अलग अलग कंट्रीज में अलग अलग नाम है। जैसे डाउन जो है वो ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो ग्रासलैंड्स हैं उनको वहाँ पे डाउन बोला जाता है, ठीक है। अच्छा देखिए, कहता है अर्जेंटीना में इसको पंपास बोला जाता है। अर्जेंटीना हमारी साउथ अमेरिका की कंट्री है। ब्राजील भी साउथ अमेरिका की कंट्री कहता है, उसमें उसको स्टेपे बोला जाता है। नहीं, स्टेपे जो है वो हमारी सेंट्रल एशिया के अंदर जो हमें ग्रास मिलती है, सेंट्रल एशिया के अंदर जो स्टूडेंट हमें ग्रास मिलती है सेंट्रल एशिया, वहां पे उसको स्टेपे बोला जाता है, ठीक है। तो option one is the correct option, only one, sorry sorry तो ये तो नहीं होगा, four option is the correct, only one state correct option, one is the correct option. सिर्फ अर्जेंटीना के अंदर ही इसको पंपास बोला जाता है, ठीक है। ब्राजील के अंदर, ब्राजील साउथ अमेरिका में ही है, तो वहाँ पे उसको स्टेपे नहीं बोलते, ठीक है। स्टेपे जो है वो हमें सेंट्रल एशिया के अंदर उस ग्रास को बोला जाता है। Let's move further. कहता है which of the following factors of soil formation determines the accumulation of soil. Simple question है, that is the relief factor. Soil formation को डिटरमाइन करते तो हम रिलीफ फैक्टर कहते हैं। Question number ten, where does the east coast of India lie. कहता है ईस्ट कोस्ट कहाँ पे लाई करती है? बहुत ही सिंपल <laughs> बहुत ही सिंपल है, this is our western coast, ठीक है। तो ऑब्वियसली जहाँ पे हमारे वेस्टर्न घाट्स हैं और ये हमारा अरेबियन सी है, इसके बीच में जो स्टे लाई करेगा प्लेन एरिया, उसको हम क्या बोलेंगे, वेस्ट कोस्ट। तो ऑब्वियसली बिल्कुल वैसे ही ईस्टर्न घाट जो हमारे माउंटेन्स हैं और जो हमारा बे ऑफ बंगाल का सी है उसकी जो कोस्ट है, तो उसके बीच के एरिया को हम क्या बोलेंगे, ईस्ट कोस्ट। के बीच के एरिया को क्या बोलेंगे, ईस्ट कोस्ट। तो between the Eastern Ghat and the Bay of Bengal is called called of India, right. मज़ेदार है ना, बहुत इंटरेस्टिंग, राइट। बस थोड़ा सा ध्यान देके पढ़ने की है, हो गया, done. Okay students, but before leaving I want to ठीक है स्टूडेंट, अगर आपको किसी भी एग्जाम के लिए तैयारी करनी है, फॉर एग्जांपल आपको तैयारी करनी है S S C C G L, तो let's see S S C C G L के लिए आप कैसे तैयारी कर सकते हैं। तो S S C C G L exam पे जाने के बाद आपको माइक्रोवर्स पे क्लिक करना है। माइक्रोवर्स पे आने के बाद आपको यहाँ पे अपना नंबर रजिस्टर करना है और कॉल कर देना। होगी कॉल। अगर मान लो आपको सिर्फ जनरल स्टडी प्रिपेयर करना, बाकी सब तैयार है आपका, तो एट एटी फोर रुपीज़ में स्टूडेंट आप पूरी की पूरी जनरल साइंस साइंस तैयार कर सकते हो फॉर the C. Same मान लो आपको सारा नहीं करना जनरल साइंस, आपको सिर्फ ज्योग्राफी करनी है, तो वन फिफ्टी सिक्स में आपको दस लेक्चर मिलेंगे, फोर्टीन सेवनटीन आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिलेंगे स्टूडेंट, और आपकी ज्योग्राफी यहाँ पे डन हो जाएगी, ठीक है, for the S S C C G L के लिए। ठीक है, तो इस तरीके से आप बहुत ही you know time management के साथ साथ आप बहुत ही स्मार्ट स्टडी करके अपने एग्जाम्स को क्लियर कर सकते हो। ओके स्टूडेंट्स, तो मैं यहाँ पे लेक्चर कर रही हूँ over. Thank you so much, have a nice day.